अस्सलाम वालेकुम eight class how are you eight class आप लोग साइंस की बुक्स ओपन करें और अपना पेज नंबर सिक्स ओपन करें। सिक्स हमारा पेरिफेरल नर्वस सिस्टम आज हम लोग पढ़ेंगे। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम क्या है? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पीएनएस इसे कहते हैं। Consist of a network of a nerves which are spread in the body to connect all the body parts to the central nervous system, brain and spinal cord. Peripheral nervous system पूरे जिस्म में फैली हुई नर्व्स के एक जाल पर मुश्तमिल होती हैं, जो जिस्म के तमाम हिस्सों को सेंट्रल नर्वस सिस्टम, दिमाग और स्पाइनल कॉर्ड के साथ मुंसलिक करती हैं। ये आप लोग पिक पे देखें, यहाँ से ही पेरिफेरल नर्वस सिस्टम जो सारी ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के साथ मुंसलिक करते हैं। आगे है the nerves which arise from brain and called cranial nerve. दिमाग से निकलने वाली नर्व्स को क्रेनियल नर्व्स कहते हैं, जो बिल्कुल ब्रेन के साथ से निकलती हैं नर्व। यहाँ पे ये देखें, ये वाली, ये जो बिल्कुल ब्रेन्स के साथ से नर्व निकलती है, इन्हें कहते हैं क्रेनियल नर्व्स। उसके बाद है the nerves which the nerves which arise from spinal cord are spinal nerve. जो नर्व दिमाग से निकलने वाली नर्व को तो कहते हैं क्रेनियल नर्व, और उसके बाद स्पाइनल कॉर्ड से निकलने वाली नर्व्स को कहते हैं स्पाइनल नर्व्स। जो रीढ़ की हड्डी से नर्व्स निकलती हैं उन्हें कहते हैं स्पाइनल नर्व्स। देन है there are twelve pairs of cranial nerve and thirty one pairs of spinal nerves in human body. इंसानी जिस्म में क्रेनियल नर्व्स के बारह और स्पाइनल नर्व्स के इकतीस जोड़े पाए जाते हैं, ठीक है। जब ये नर्व सारी जुड़ी हुई हैं तो उनकी वो स्ट्रेंथ बता रहे हैं कि ट्वेल्व पेयर्स किसके हैं, क्रेनियल नर्व्स के हैं जो ब्रेन से निकलती है, और थर्टी वन पेयर्स हैं स्पाइनल नर्व्स के जो स्पाइनल जो नर्व से निकलती हैं, ठीक है, ह्यूमन बॉडी में। उसके बाद है working model of the nervous system. Nervous system के काम का मॉडल कैसा है, नर्वस सिस्टम कैसे सारा काम करता है, ये अब हम लोग पढ़ेंगे। Nervous system coordinates all body functions. It also detect the change in environment and produce response to the changes. The working of the nervous system has been uh, depicted in figure 1.6 में वो कह रहे हैं, देखें ये देखें यहाँ पे सारा कि नर्वस सिस्टम तमाम अफ़आल को कंट्रोल करता है और तमाम जो आर्गन्स हैं उनके साथ एक राब्ता कायम करता है, माहौल में होने वाली तब्दीलियों को महसूस करता है और इन तब्दीलियों के नतीजे में ही रिस्पॉन्स पैदा होता है। यहाँ पे वो मॉडल पे कह रहे हैं, यहाँ से sensory neuron, sensory neuro neuron से सारा ये प्रोसेस यहाँ आके मोटर न्यूरॉन, देन यहाँ से हमारे जो हम लोग कोई चीज़ को टच करते हैं और ये सारा वो मैसेज लेके अगेन वो मैसेज लेके सारा स्पाइनल कॉर्ड और फिर नर्वस सिस्टम को जाते हैं, तो ये प्रोसेसिंग फिर हमारे ब्रेन तक वो मैसेज पहुँचता है। ऐसे सारा हमारा जो नर्वस सिस्टम है वो सारा वर्क करता है। ये सारा मॉडल उनने बना के बताया हुआ है, ठीक है। सेवन पेज पे देखें।